Hello friends, welcome to Hari technical. दोस्तों, अगर आपके पास इस तरह का डीसी 12 वोल्ट कॉब है तो दोस्तों इस अगर आपके पास बैटरी नहीं है तो आप circuit बनाकर एसी टू डीसी करके आप इसको बड़े आसानी से जला सकते हैं। और दोस्तों इसमें जिस circuit में ये देखिए एलईडी का circuit है, जिस circuit में अगर आपका आईसी फॉल्ट है उसमें आपको इस तरह का पीएफ मिल जाएगा। तो ये पीएफ और ये जो ब्लैक वाला है ब्रिज रेक्टिफायर और ये जो कैपेसिटर है, ये तीन कंपोनेंट के काम रहेगा। तो चलिए ये जो तीन कंपोनेंट है इसको मैं circuit से बाहर निकाल लेता हूँ, उसके बाद आप लोगों को दिखाता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं ये जो पीएफ है इसके ऊपर मैंने ये जो ब्रिज रेक्टिफायर है इसका एक लेग कनेक्शन कर दिया। अब दोस्तों यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर प्रिंट होता है, ये प्लस है और यहाँ पर माइनस है। तो ये जो दो लेग बचा है यहाँ पर मैं इस कैपेसिटर का प्लस माइनस सोल्डिंग करूँगा। दोस्तों ये जो है ये माइनस का साइन होता है, यानी कि इस साइड में माइनस जाएगा, उस साइड में ये प्लस है, देखिए यहाँ पर प्लस लिखा है, यानी कि इस प्रकार से इसको सोल्डिंग करूँगा। और चाहे तो आप इस लेग में जो करंट देंगे यहाँ एक रेजिस्टेंस भी लगा सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर पहले यहाँ पर एक कैपेसिटर और यहाँ एक रेजिस्टेंस लगा लेता हूँ, उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। दोस्तों तो ये जो circuit है ये बनकर तैयार हो चुका है। अब दोस्तों क्या करना है, जो करंट है वहाँ पर दे सकते हैं, कोई भी एक लेग दे सकते हैं। और यहाँ से जो प्लस माइनस जो कैपेसिटर है यहाँ से मैं डीसी का कनेक्शन करूँगा जिससे ये जलेगा। तो चलिए पहले इसका कनेक्शन कर लेते हैं, उसके बाद चेक करते हैं। तो दोस्तों ये circuit बनकर तैयार हो चुका है। अब चलिए AC को डीसी से करके इस कोप को जलाते हैं। तो चलिए मैं इस करंट में इसको करंट कनेक्शन दे रहा हूँ। ये रहा करंट और यहाँ पर मैं दूंगा, एक मिनट, इसका एक वायर जो है वो निकल चुका है, इस तरह से रहेगा ये। तो चलिए अब फिर से कनेक्शन देते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मैं इसका कनेक्शन दे रहा हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं ये थोड़ा लूज है। और ये देखिए, ये देखिए दोस्तों इसका कोब है जो 12 वोल्ट का, ये ग्लो कर रहा है। और इसमें दोस्तों एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ पीस है, यानी कि ये circuit AC से डीसी कर रहा है और आठ पीस को जला रहा है। ये देख सकते हैं, मैं लाइट बंद कर रहा हूँ और इस तरह से ये ग्लो कर रहा है। तो दोस्तों अगर आपके पास इस तरह का कोब है तो ये जो छोटा वाला circuit है इसको इस तरह से बनाकर आप आराम से AC को डीसी में कन्वर्ट करके डीसी 12 वोल्ट से आराम से जला सकते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। Thank you for watching Hari Technical.